नमस्कार, DAILY NEWS JHARKHAND में स्वागत है आपका। मैं हूं इम्तियाज अंसारी, प्रस्तुत है समाचार।
2015 बैच के जिला पुलिस अभ्यर्थी दूसरी सूची निकलवाने को लगा रहे हैं सरकार से गुहार। बंसीधर नगर से हमारे संवाददाता अरमान खान की रिपोर्ट। मामला है 6 साल पूर्व 2015 का। राज्य में बीजेपी की सरकार थी और वैकेंसी दनादन निकल रही थी। फॉरेस्ट गार्ड, दरोगा, पंचायत सचिव, कक्षपाल, जिला पुलिस आदि राज्य के युवा राज्य में पहली बार इतनी मात्रा में आई वैकेंसी देखकर फूले नहीं समा रहे थे, लेकिन युवाओं को पता नहीं था कि आगे चलकर इसमें से कुछ वैकेंसी या तो सरकार के नियम कानून की पेच में फंस जाएंगे या फिर रद्द हो जाएंगे, जिसमें से एक था जिला पुलिस। आइए बताते हैं जिला पुलिस की कहानी विस्तार से। 2015 में जिला पुलिस की भर्ती निकली, जिसमें 7,272 सीट थी। सरकार की तरफ से बाकायदा एक नहीं दो दो परीक्षा लिया गया, वह भी पुलिस की नौकरी के लिए। लेकिन तब पर भी युवाओं में जोश कम नहीं हुआ। 17 में वैकेंसी फाइनल भी हो जाती है और सरकार की नज़र में 6,800 युवा योगदान भी दे देते हैं, लेकिन मामला फंस कहाँ रहा है। दरअसल पहली मेगा सूची में अपना नाम नहीं देखकर हजारों युवा अपना होश खो बैठे। आखिर वो करे तो क्या करे, परीक्षा भी पास कर ली, दौड़ भी पूरा कर लिया, मेडिकल भी पूरा हो गया, फिर भी मेगा सूची में नाम नहीं आना युवाओं के दिल पर बिजली गिरने के जैसा रहा। नोटिफिकेशन के अनुसार सरकार ने भर्ती प्रोटेस्टेट में साफ-साफ लिखा कि रिक्तियों के अनुसार दूसरी मेगा सूची जारी की जाएगी, लेकिन फिर भी सरकार के कान में यह बात जा ही नहीं रही है। भर्ती के अनुसार 7,272 सीटें सरकार द्वारा निकाली गई थी, जिसमें सरकार के नज़र में 6,800 युवाओं ने योगदान दिया। लेकिन दूसरी मेगा सूची के अभ्यर्थी ने बताया कि हमने दिसंबर 2020 में जेएसएससी में एक आरटीआई दायर की, जिसमें साफ-साफ बताया गया कि 4,300 अभ्यर्थियों ने ही सिर्फ योगदान दिया है। 1 दिसंबर 2020 से 29 दिसंबर 2020 तक मोहराबादी में हुआ था धरना प्रदर्शन तथा आमरण अनशन। दिसंबर के महीने में और राजधानी में कड़ाके की ठंड थी। एक अभ्यर्थी बिट्टू तिवारी ने बताया कि 3 डिग्री सेल्सियस तापमान पर हम लोग खुले आसमान में सो रहे थे, लेकिन पक्ष के विधायक या नेता हमसे मिलने तक नहीं आए थे। अभ्यर्थी के मुताबिक चुनाव से पहले दूसरी सूची के अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की, जिसमें उन्होंने कहा था कि पिछले सरकार को अपने 5 साल का वक्त दिया, लेकिन मुझे सिर्फ 5 दिन का वक्त दीजिए, युवाओं की सरकार बनाइए, फैसला आपके पक्ष में होगा। लेकिन हेमंत सोरेन की यह बातें भी चुनावी वादों की तरह हवा में उड़ गई। अभ्यर्थी ने बताया कि मजबूरन हमें धरना प्रदर्शन करना पड़ा था, लेकिन सरकार के कान में जूं तक नहीं रहेंगी। यहां तक कि सरकार ने जबरन अभ्यर्थियों को बस में डालकर खेल गांव में छोड़ आई, जहां अभ्यर्थी रात भर रोते रहे, लेकिन उनकी आवाज सुनने वाला कोई नहीं था। उनकी आवाज को बंद कमरे में दबा दिया गया। एक अभ्यर्थी ने बताया कि माननीय पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर से हम सारे अभ्यर्थी 16 बार मिल चुके हैं, लेकिन यह भी अभ्यर्थियों की बात को हवा में उड़ा रहे हैं। धरना के दौरान अभ्यर्थी राज्यपाल के अवर सचिव से भी मुलाकात की और एक पत्र के माध्यम से उन्हें बताने का प्रयास भी किया और राज्यपाल के अवर सचिव से जेएसएससी से 8 दिन के अंदर जिला पुलिस अभ्यर्थियों ने पत्र पर कार्रवाई करने की अनुशंसा की थी। मुख्यमंत्री के अवर सचिव राजीव करुण एक्का ने भी 8 दिन का वक्त मांगा था, लेकिन आज तक साल होने को चला, आज तक इस पर कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। वर्तमान सरकार के 2 वर्ष पूरे होने वाले हैं, लेकिन अभी तक इस पे विचार नहीं किया गया। झारखंड के युवा क्या कहते हैं? पक्ष और विपक्ष और विपक्ष मंदिर मस्जिद में लगे हुए हैं। जी हाँ, सही सुना आपने। आजकल झारखंड में मंदिर मस्जिद ही चल रही है, जहां युवाओं के दर्द को सुनने वाला कोई नहीं है। युवाओं को रोजगार देने की बात करने वाला पक्ष विपक्ष में कोई नहीं है। फिलहाल विधानसभा में नमाज के लिए दिए गए कक्ष पर पक्ष और विपक्ष भिड़े हुए हैं। जमकर पक्ष और विपक्ष द्वारा बयानबाजी हो रही है। यही बात विपक्ष की हो तो उन्होंने कमाल ही कर दिया। झाड़ बैंड बाजा लेकर विधानसभा की गेट पर हरि कीर्तन करने बैठ गए। इन्हें भी झारखंड के युवाओं से क्या मतलब है? युवा नौकरी करे या मरे या जिए, उम्र घटे या बढ़े, इनसे कोई मतलब नहीं है। अपना गाड़ी चल रहा है। बस अभ्यर्थियों ने सरकार से हाथ जोड़कर विनती की है कि नियम के अनुसार दूसरी मेगा सूची जारी करने का जेएससी एससी को निर्देश दिया जाए, अन्यथा हम फिर से आमरण अनशन करने को मजबूर हो जाएंगे और इस बार मोहराबादी मैदान में या तो नौकरी लेकर आएंगे या अपनी लाश घर वापस आएगी।
नमस्कार, मैं गढ़वा जिला से जिला पुलिस अभ्यर्थी। हम लोग का मैटर सभी लोगों के समक्ष पता है कि हम लोग 2015 बैच के जिला पुलिस अभ्यर्थी हैं। उस समय रघुवर दास की सरकार थी और हम लोगों ने उस वैकेंसी को अटेंड किया था, लेकिन आधे सीटों पे ज्वाइनिंग हो पाई और कुछ सीटें रिक्त रह गई, जिनकी की जिनकी सेकेंड मेधा सूची जारी करके नियुक्ति करानी थी, जो कि नहीं हो पाई।
तो हम लोग पक्ष में हर किसी के पास उस समय दौड़े, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। और उस समय नेता प्रतिपक्ष हुआ करते थे हमारे अभी वर्तमान मुख्यमंत्री जी हेमंत सोरेन, जो कि युवाओं के मुख्यमंत्री कहे जाते। तो हम लोगों उनके पास दौड़े तो उन्होंने कहा कि आप लोगों की मांगे जायज़ है और आप युवाओं की सरकार बनाइए। और जैसे ही उनकी सरकार हम लोगों ने बनाई रघुवर दास की तानाशाही सरकार को हटा करके, तो अब जो है सो कि इनके कार्यकाल का भी दो साल गुजर गया, लेकिन इन्होंने अभी तक हम लोग की बहाली को लेकर के या हमारी जो पेंडिंग नियुक्ति है उसको लेकर के कोई भी अपने तरफ से <clears throat> बात नहीं रख रहे हैं या नहीं बात कर पा रहे हैं कि हम लोग को नियुक्ति हो। तो हम कहना चाहेंगे कि आखिर हम लोग को कौन सुनेगा। कोई भी नेता मंत्री बनता है और आता है, बैठता है कुछ कुर्सी पे, तो अपने क्या समझ में नहीं आता है कि आखिर क्या करे क्या नहीं करे, कौन अच्छा है कौन ख़राब है हम लोग के लिए। तो हम यही कहना चाहते हैं कि जल्द से जल्द युवा मुख्यमंत्री जो हैं हमारे झारखंड वर्तमान गठबंधन सरकार के माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी, हम लोगों की सेकंड मेधा सूची जारी करवावें और हम लोग की नियुक्ति करवावें, क्योंकि हम लोग की बहाली 2015 की थी तो बहुत असंख्य लड़कों लड़का लोगों का जो है उम्र सीमा खत्म हो गया है। तो हम यही कहना चाहेंगे कि या चार साल से हम लोग दौड़ रहे हैं, आज इसके दफ्तर, आज उसके दफ्तर, आज इस नेता मंत्री के पास, आज कल उस नेता मंत्री के पास, लेकिन हम लोगों की कोई सुनवाई नहीं हो रही है। वर्तमान में भी हम लोगों ने यही सोचा था कि विपक्ष भाजपा है तो कुछ हम लोगों के लिए करेगी, लेकिन जब जब भी <clears throat> विधानसभा कैबिनेट वगैरह चलता है तो भाजपा भी जो है मंदिर मस्जिद का वही पुराना मुद्दा बना देती है, लेकिन हम बेरोजगार है तो भाजपा भी जो है मंदिर मस्जिद का वही पुराना मुद्दा बना देती है, लेकिन हम बेरोजगार युवाओं के लिए सोचने वाला समझने वाला कोई भी नहीं है जो कि रोजगार मुद्दे को विधानसभा सत्र में उठावे या कहे कि नहीं हमारे जो झारखंडी युवा हैं इनका नियुक्ति जरूरी है। बहुत सारा आप लोग देख सकते हैं कि पेंडिंग बहाली जो है सो कि पड़ा हुआ है। पंचायत सचिव अभ्यर्थी हैं, जिला पुलिस अभ्यर्थी हैं, जेटेट अभ्यर्थी हैं, और भी मान लीजिए कुछ निविदा कर्मी हैं, कुछ पारा शिक्षक हैं, जिनको कि सरकार बनने से पूर्व ढिंढोरा पीट करके, ढोल नगाड़ा पीट करके हेमंत सोरेन कहते चलते थे कि पाँच लाख साल में नौकरी मैं दूंगा, सभी को सेटल करूंगा, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हो पाया है। सभी के साथ छलावा हुआ है। बहुत ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि हम लोग मतलब दर बदर मर रहे हैं, यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ। तो यही माननीय मुख्यमंत्री वर्तमान झारखंड सरकार जी से आग्रह रहेगी कि हम लोग को जल्द से जल्द नियुक्ति कराई जाए और हम लोग का उम्र सीमा भी ख़त्म हो गया। आपने ये भी कहा था कि नई नियुक्तियां हम लेंगे, नई बहाली लेंगे, लेकिन अभी तक दो साल आपके कार्यकाल के गुजर गए, कोई बहाली नहीं आ रही है, कोई सुगबुगाहट नहीं है आपके विभाग की ओर से। तो हम लोग चाहते हैं कि हम लोग का जो पुराना पेंडिंग बहाली है, जिनको, जिनके मुद्दे को लेकर के आपने चुनाव को जीता और अभी वर्तमान में गठबंधन में सरकार में हैं, तो हम बस वही चाहेंगे कि जो आपने जो आपने वादा किया था हम लोगों से, उस वादे पर अमल कीजिए और उसको पूरा कीजिए, हम लोग को ज्वाइनिंग करवाइए।